नमस्कार दोस्तों आप सभी की हाईली रिक्वेस्ट पर आज हम समझेंगे ट्रेडिंग साइकोलोजी के विशे में ट्रेडिंग साइकोलोजी मतलब की ट्रेडिंग का मनो विग्यान दोस्तों ट्रेडिंग साइकलोजी के इस कॉंसेप्ट को हम टोटल पांच एपिसोड में समझेंगे मतलब कि यह पांच एपिसोड की एक पूरी सीरीज होगी अगर मैं इसे एक ही वीडियो में बताने जाओं तो वीडियो बहुत बड़ा बन जाएगा इसलिए मैंने सोचा की पांच अलग-अलग एपिसोड बना कर इसे आपके साथ शेयर करूँ जिससे की आपको यह ट्रेडिंग साइकलोजी का कॉंसेप्ट अच्छे से समझ में आ सके और आपको मैं यहाँ पर एक बात की गैरेंटी दे रहा हूँ कि इन पांच एपिसोड को देखने के बाद आपको जो नोलेज मिलेगा प्रेडिंग के प्रती आपका जो माइंडिसेट विक्सित होगा उससे आप एक प्रोफेशनल ट्रेडर की तरह सोचना और समझना शुरू कर दोगे तो हम पहले एपिसोड की शुरूआत करें उससे पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट हैं अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए तो चलिए ज़्यादा समय न लेते हुए अब हम वीडियो की शुरुआत करते हैं दोस्तो अक्सर में कई ट्रेडर्स को देखता हूँ जिनोंने कई प्रकार की ट्रेडिंग स्टेटेजी सिखी हैं कई प्रकार के अलग-अलग इंडिकेटर के विशय में भी सीखा हैं टेकनिकल एनालिसिस के कई कोर्स भी कर लिये हैं लेकिन फिर भी वे लोग बाजार से अच्छे रिजल्ट नहीं निकल पा रहे हैं यहाँ पर मेरे कहने का मतलब यहाँ है कि उन्होंने टेकनिकल एनालिसिस के विशय में सीख तो बहुत कुछ लिया हैं लेकिन वो लोग बाजार से प्रोफिट नहीं बना पा रहे हैं अगर आपके साथ भी ऐसा हो रहा हैं तो इसका सिर्फ एक ही कारण हैं और वह कारण यहाँ है कि आप ट्रेडिंग साइकलोजी के विशय में नहीं जानते हैं और अगर आप ट्रेडिंग साइकलोजी के विशय में जानते हो तो हो सकता है कि आप इसे सही से समझ नहीं पाए हैं तो चलिए मैं आपको इसे समझाने का प्रयास करता हूँ और इसकी शुरुवात हम इस सवाल से करते हैं कि what is trading psychology मतलब की trading का मनोविज्यन क्या है दोस्तो trading psychology का मतलब होता है जब कोई trader बाजार में trading करता है तब उसका क्या mindset है तब वह किन-किन emotions का सामना करता है उसके सोचने के तरीकों में कैसे बदला होता है क्या वह trader emotionally और mentally strong रहता है या फिर वह डर या लालच में आकर trade से बाहर हो जाता है ट्रेडिंग साइकलोजी में हम कुल मिला कर ट्रेडर के बिहेवियर को समझने की कोशिश करते हैं उसके इमोशन्स को समझने की कोशिश करते हैं उसका माइंड सेट कैसे बदलता हैं इसे समझने की कोशिश करते हैं मतलब की जिस टेकनिक से हम किसी ट्रेडर की मानसिक इस्थती को समझने का प्रयास करते हैं, उसे हम ट्रेडिंग साइकलोजी कहते हैं, उसे हम ट्रेडिंग का मनोविज्ञान कहते हैं. दोस्तों क्या आपको पता है, हमारे दिमाग में डोपामाइन नाम का एक केमिकल होता हैं, और जब इस केमिकल की मात्रा हमारे दिमाग में बढ़ जाती हैं, तब हमें रोमांच का अनुबव होता हैं, हमें एक ऐसा थ्रिल मिलता हैं, जिससे की हमें अलग ही लेवल की हैपिने इसका अनुबव होता हैं, जैसे कि अगर आपने कभी किसी लड़की या लड़के को प्रफोस किया हो, तब अगर सामने वाले बंदे या बंदी का जवाब हा में हो, तब आपको जिस खुशी का एहसास होता है, वह इसी केमिकल डोपामाइन के कारण होता है, या आपने कभी बंजी जंपिंग करी हो तब यह केमिकल भारी मातरा में आपके दिमाग में रिलीज होता है और आपको एक अलग ही लेवल का रोमांच प्राप्त होता है या फिर आप जब कोई क्रिकेट मेंच देख रहे हो तब आखरी गेंद में छे रनों की जरूरत हो और लास्ट गेंद पर छक्का लग जाए तब आपको जिस रोमांच का अनुभव होता है वह इसी केमिकल की भारी मातरा रिलीज होने से होता है आप यह सोच रहे होंगे कि मैं आपको डोपामाइन के विशे में क्यों बता रहा हूं तो मैं आपको यहाँ पर बता दूँ कि जब भी कोई पास हो जाता है तब उसके दिमाग में इस केमिकल की मातरा इतनी बढ़ जाती है कि उन्हें अलग ही लेवल का रोमांच मिलता है और इसी रोमांच को बार बार अनुभव करने के लिए एक जुवारी को जुए की लत लग जाती है और एक ट्रेडर को ट्रेडिंग करने की त चीखना और समझना बहुत ही जरूरी हो जाता है दोस्तो एक बार एक एक्सपेरिमेंट किया गया जिसमें एक ड्रग एडिक्ट के दिमाग का MRI स्केन किया गया और साथ ही उस ट्रेडर के दिमाग का MRI स्केन किया गया जिसने अभी अभी एक ट्रेड जीता था मतलब कि उस ट्र इसके दिखाया गया तो डॉक्टर के लिए दोनों के बीच में फर्क बताना बिलकुल नामुम्किन सा हो गया था तब इस experiment से यह भार निकल कर आया कि अगर किसी trader को बाजार में successfully trade करना है या एक professional trader बनना है तो उस trader की psychology, उसका mindset और उसकी thinking ability हमेशा positive होना चाहिए अगर किसी trader की psychology, उसका mindset और उसकी thinking ability positive ना होकर अगर किसी जुवारी या drug addict के जैसी होगी तो trader कभी भी एक successful trader नहीं बन पाएगा दोस्तो psychology कहती हैं कि किसी भी आदत को बनाने के लिए 21 दिन का समय लगता है और वहीं किसी पुरानी आदत को छोड़ने के लिए 90 दिनों का समय लगता है यहाँ पर मेरा इस बात को बताने का कारण यह है कि अगर आपको एक professional trader बनना है अगर आप एक successful trader की तरह सोचना और समझना चाहते हैं तो आपको कुछ rules को follow करना पड़ेगा जो कि successful trader हमेशा अपनी trading में apply करते हैं और इन rules को लगातार 21 दिनों तक follow करना पड़ेगा जिससे कि यहाँ आपकी आदत बन जाए यह rules क्या है इन्हें हम आगे चल कर detail में समझ लेंगे और अगर आपकी कुछ ऐसी आदते हैं जो कि एक successful trader में नहीं होना चाहिए तो आपको उन आदतों को छोड़ना होगा जैसे कि अगर आप trading को gambling की तरह treat करते हैं तो आपको इस प्रकार की trading को बंद करना पड़ेगा ट्रेडर की बुरी आदतों को छोड़ने के कुछ rules भी हम आगे चल कर जानेंगे इन बुरी आदतों को छोड़ने के लिए आपको 90 दिनों तक इन rules को follow करना पड़ेगा हो सकता है कि आपको मैं जो इस episode में बता रहा हूँ वो आपको समझ में नहीं आ रहा है लेकिन जैसे जैसे हम इस series में आगे बड़ेंगे आपको trading psychology के विशय में अच्छा खासा knowledge हो जाएगा आपको ऐसी ऐसी बातों का पता चलेगा जो आप trading करते समय फोलो नहीं कर रहे थ पतार के प्रती आपका behavior केसा होना चाहिए दोस्तों आज के समय में जब भी intraday trading करने की बात होती हैं तब technical analysis से ज्यादा महत्व trading psychology का होता हैं दोस्तों आपके लिए यहाँ जान लेना बहुत ही आवशक हैं कि trading करने के लिए 90 प्रतिशत trading psychology का और केवल 10 प्रतिशत technical analysis का महत होता हैं आप मेंसे बहुत सारे लोगों को यहाँ बात सुनकर जटका तो लगा ही होगा कि सिर्फ 10 प्रतिशत technical analysis का महत्व हैं तो चलिए इसे मैं थोड़ा detail में समझा देता हूँ ट्रेडिंग में successful होने के लिए सबसे महत्वपुन भूमी का trading psychology की होती हैं लेकिन अधिकांच ट्रेडर इस important subject पर ज्यादा ध्यान ही नहीं देते हैं इसलिए बहुत सारे ट्रेडर ऐसे होते हैं जो काफी training लेकर share बाजार में ट्रेडिंग करने आते हैं लेकिन फिर भी वे लोग trading में profit नहीं बना पाते हैं वे लोग बाजार में असफल हो जाते हैं जबकि उन लोगों ने काफी पेसा खर्च करके trading और trading strategies के विशय में सीखा होता हैं ऐसे में trader को ये समझ नहीं आता हैं कि जब वह सब कुछ सही सही कर रहे हैं trading strategies को सही तरीके से follow कर रहे हैं फिर भ लोग आपको technical analysis के विशय में trading strategies के विशय में अलग-अलग indicators के विशय में तो बहुत कुछ बता देते हैं और इतना सब सीखने के बाद जब आप live market में trading करने जाते हो तो ज़्यादतर मामले में आप लोग असफल ही होते हो इसका कारण यहा है कि जो आपने technical analysis के विशय में स जानते हो जादातर trader तो trading psychology के विशय में जानते ही नहीं है और जो trader इसके विशय में थोड़ा बहुत जानते हैं वे लोग भी इसे समझने की कोशिश नहीं करते हैं क्योंकि आप में से अधिकतर लोगों को trading psychology के importance के विशय में पता ही नहीं है तो दोस्तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि शेयर बाजार में trading करने के लिए 90 प्रतिशत trading psychology का महत्व हैं और केवल 10 प्रतिशत technical analysis का इस बात का पता आपको trading की शुरुआत करने से पहले चल जाए तो आपके लिए बहुत अच्छा होगा चलिए अब मैं आपसे कुछ सवाल पुछूँगा अगर आप चाहें तो इन सवालों का जवाब comment box में जाकर दे सकते हैं इन सवालों से आपको अपनी trading psychology और trading के प्रति अपने mindset का पता चलेगा पहला सवाल जब भी आपको लोस हुआ तो उसके बाद आपकी मांसिक इस्थती कैसी थी? दूसरा सवाल क्या आपको कभी ऐसा लगा कि आप चाहें जो कर ले आखिर में आपको लोस ही होगा? तीसरा सवाल इस्टोपलोस लगाने से या किसी और की राय लेने से आपको हमेश चोटा सवाल आपको प्रोफिट हजम नहीं होता या जब भी आपको प्रोफिट हो रहा हो तो आप जल्दी ही ट्रेट को क्लोस कर देते हैं और यहां सोचते हैं कि छोटा प्रोफिट अच्छा प्रोफिट पाँचवा सवाल आप बाजार के ट्रेंड को मुश्किल से समझ पाते हैं छटा सवाल आपको अपने डिसीजन लेने के लिए दूसरों की सलहा की जरूरत पड़ती हैं साथवा सवाल आप ट्रेडिंग करने के बाद ठगा हुआ अपने आप पर गुस्सा उदास या आनंदित महसूस करते हो आठवा सवाल क्या आपको लगता है कि बाजार की आपसे कोई नीजी दुश्मनी है जब भी आप बाजार में कोई शेयर खरीदते हैं तब बाजार नीचे जाने लगता है या आप जब भी कोई शेयर बेचते हो तो बाजार उपर जाने लगता है 9. क्या आपको ऐसा लगता है कि बाजार एक खुले सांड की तरह है जो कभी भी किसी भी दिशा में जा सकता है जिसका अंदाजा लगाना नामुम्किन है 10. क्या आपने कभी गुसे में, खुशी में या जोश में आकर ट्रेड लिया है 11. क्या कभी आपका पूरा अकाउंट लोस में गया है अगर हाँ तो उसके बाद आपकी पहली प्रतिक्रिया क्या थी दोस्तो ये कुछ ऐसे सवाल थे जिनका जवाब अगर आपके पास है तो आपको यकीनन यह एहसास हुआ होगा कि आपकी ट्रेडिंग के प्रति मानसिक्ता क्या है अगर आपकी मानसिक्ता इन सवालों से मेल खाती है तो एक बात जान लीजिए कि आपको अपने ट्रेडिंग माइंड सेट को विक्सित करने की जरूरत है आप अपने ट्रेडिंग माइंड सेट को कैसे विक्सित कर सकते हैं इसे हम आगे चलकर इसी सीरीज में समझेंगे आप यहाँ पर यहाँ कह सकते हो कि यहाँ तो स्वभाविक है जिनका पेशा लगा हो वे लोग भावुक तो होंगे ही तो मैं आपको यहाँ पर बता दूँ कि ट्रेडिंग साइकलोजी आपको एक ऐसा attitude विक्सित करने में मदद करती है जिससे कि आप fearless होकर बाजार में काम कर चाहते हो तो आपका इस बात को समझना बहुत जरूरी है कि इस बाजार में लोस होना तो बाजार का ही एक हिस्सा है जो कि होना ही है अगर आप यहाँ सोच रहे हो कि आपको कोई ऐसी टेकनिक मिल जाए या कोई ऐसा तरीका मिल जाए जिससे कि आपको कभी नुकसान ही नही होगा आपको हमेशा profit ही मिलता रहे और आपका हर एक trade पास होता जाए तो देखिए ऐसा तो हो नहीं सकता है बाजार में अगर आप trading करोगे तो वहाँ पर आपको profit भी होगा और loss भी होगा profit और loss तो सिक्के के दो पहलू हैं दोस्तो अगर आप एक सिक्के को हवा में उच्छा लोगे तो उसमें head या tail आने की probability 50-50 होती हैं उसी प्रकार trading psychology यह कहती है कि अगर आप बाजार में कोई trade लेते हैं तो उसमें profit या loss होने की probability 50-50 होती हैं लेकिन अगर मैं आपको एक ऐसी टेक्निक बताओं जिसके बाद आप सिक्का उच्छा लोगे तो head या tail आने की probability 80-20 हो आप सिक्का उच्छालते हो या कहें की toast करते हो तब सिक्के के उस पहलू के आने की संभावना सबसे जादा होती हैं जो की उपर की तरफ होता हैं अगर head उपर की तरफ हैं तो head के आने की probability 80% की होती हैं और अगर tail उपर की तरफ हैं तो tail के आने की probability 80% की होती हैं तो इस कर रहे हैं इस टेकनिक को हम शेयर बाजार में टेकनिकल एनालिसिस कहते हैं क्योंकि टेकनिकल एनालिसिस का नौलेज ही हमें ट्रेड के पास होने के 50-50 चांस को 80-20 कर देता है और जिस माइंडसेट के साथ आप सिक्का उचाल रहे हो उस माइंडसेट को हम ट्रेडिंग साइक अगर आपका माइंडसेट पोजिटिव हैं तो शिक्का उचालने के बाद हेड या टेल आने की आपकी एकक्यूरेसी 80% से जड़ा हो जाती हैं इसी प्रकार ट्रेडिंग में भी अगर आपका माइंडसेट ट्रेडिंग साइकलोजी के हिसाब से विक्सित हैं तो आपके ट्रे चार्ट को रिड करना सीखता है। उसी तरह ट्रेटिंग साइकलोजी को सीखकर ट्रेडर बाजार में अपने इमोशन्स को कंट्रोल करना सीख जाता है। जब कोई ट्रेडर ट्रेडिंग साइकलोजी के विशय में सीख जाता है तब वह एक डिसिप्लीन ट्रेडर बनता है और ट्रेडिंग में डिसिप्लीन बहुत जरूरी है दोस्तो शेयर बाजर में आने वाले 90 प्रतिशत लोग यहाँ पर अपना सारा पेसा डुबो देते हैं केवल और केवल 10 प्रतिशत लोग ही इस बाजर में मुनाफ़ा कमा पाते हैं केवल 10 प्रतिशत ट्रेडर ही इस बाजर में एक सक्सेस्फुल ट्रेडर बन पाते हैं यह 10 trader वे होते हैं जो technical analysis को proper तरीके से follow करते हैं trading psychology को proper तरीके से सीखते हैं और उसे follow करते हैं तो यहाँ पर बात CDC है अगर आपको भी एक successful trader बनना है तो आपको भी technical analysis को follow करना पड़ेगा trading psychology को follow करना पड़ेगा दोस्तों मैं कई traders को देखता हूँ जो इस बाजार में यहाँ सोचकर trade करते हैं कि मुझे लग रहा हैं कि बाजार इधर जाने वाला है या बाजार उधर जाने वाला है दोस्तों आप एक बात को समझ लीजिए कि अगर आप इस बाजार में लगने पर काम करोगे तो ये बाजार आपकी लगा देगा और इतने अच्छे तरीके से लगाएगा कि आप यहाँ सोचने लगोगे कि share बाजार तो 60 बाजार हैं यहाँ तो ऐसी जगह हैं कि यहाँ पर हमारा पेसा डूबना ही डूबना है चाहे हम कुछ भी कर ले इस बाजार में आपको क्या लग रहा है इसकी वेल्यू यहाँ पर दो कोडी की भी नहीं है इस बाजार को कोई फर्क नहीं पड़ता है कि आपको क्या लग रहा है आपने किस स्टोक में ट्रेड लिया है आपके पास कितना केपिटल है आपको profit हो रहा है या आपको loss हो रहा है आपको यहाँ पर यह बात समझना होगी कि आपको लगने पर नहीं आपको दिखने पर काम करना है दिखने पर मतलब कि चार्ट में कौन सा pattern दिख रहा है चार्ट में कहां पर breakout हो रहा है चार्ट में अभी कौन सा trend चल रहा है आपको य इसका मतलब यह हैं कि आप बाजार के साथ साथ चल रहे हो। हमेशा उन संकेतों को ढूंडते हैं जो की बाजार में short selling करने का indication दे आप मुझे comment box में जाकर बता सकते हैं कि आप किस mindset वाले trader हैं लेकिन जो successful trader होते हैं उनका mindset इस जगह पर अलग ही होता है वे ना तो bull mindset के साथ बाजार में trading करते हैं और ना ही bear mindset के साथ वे लोग बाजार के trend को follow करते हैं क्योंकि successful traders का mindset इस court के साथ जुड़ा होता है always follow the trend because trend is your best friend और जब भी बाजार का trend bullish होता हैं तो ये लोग bull mindset के साथ बाजार में trading करते हैं और जब भी बाजार का trend bearish होता हैं तब ये लोग bear mindset के साथ बाजार में trading करते हैं इस विशय में मैं आपको कहना चाहता हूँ The world of investing is jungle दुनिया भर में जो निवेश का बाजार है वो एक जंगल है और इसमें दो तरह के जानवर घूमते हैं बुल और बेर लेकिन यहाँ पर successful trader वही बन पाता है जो share बन कर रहे मतलब कि जो bulls और beers दोनों का शिकर करे तो यहाँ पर बात सीधी सी है कि आपको किसी भी एक mindset का trader बन कर नहीं रहना है अगर आपको इस बाजार में successful trader बनना है अगर इस बाजार में आपको professional trader बनना है तो आपको बाजार के trend को follow करना है अगर बाजार का trend bullish है तो आप bull बन जाईए और अगर बाजार का trend bearish है तो आप bear बन जाईए तो दोस्तो मैं यहाँ पर आपको बताना चाहता हूँ कि trading psychology कोई trading strategy नहीं है जो कि आपको यहाँ बताए कि stock को कहां से buy करना है और stock को कहां पर जाकर sell करना है trading psychology आपको यहाँ समझने में मदद करेगी कि बाजार में trade लेने के बाद आपका mindset कैसा होना चाहिए आपकी thinking process कैसी होनी चाहिए trading psychology आपको यहाँ समझाएगी कि बाजार में जो unsuccessful trader होता है उसका mindset कैसा होता है बाजार में जो successful और professional trader होता है उसका mindset, उसकी thinking process कैसी होती है आपने आज तक technical analysis के विशय में तो बहुत कुछ सीख लिया है लेकिन आप उसे सही तरीके से apply क्यों नहीं कर पा रहे हो बाजार में आप क्या-क्या mistake कर रहे हो यह सब कुछ आपको trading psychology से पता चलेगा तो दोस्तो आज trading psychology के episode 1 में हमने यह जाना कि trading psychology क्या होती है trading psychology का बाजार में कितना महत्म है trading psychology का यह episode beginners के हिसाब से था उम्मीद है कि आपको यह episode पसंद आया होगा अगर इस episode से जुड़ा कोई भी सवाल आपके दिमाग में है तो आप comment box में जाकर पूछ सकते हैं आज के लिए इतना ही फिर मिलेंगे गुड़ बाई धन्यवाद